हेलो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास यहां पे Poco Company का फोन है दोस्तो और यहां पे आपके फोन में जब भी आप लोग कोई एप वगर है यहां पे इस्टॉल करते हैं वह application जो है वह आपके फोन के home skin पर नहीं आता है भले ही वह app आपके app drawer में चले जाता है बट आपके फोन के home skin पर सो नहीं करता है तो इस problem को आप लोग यहां पे कैसे ठीक करेंगे वह मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो दोस्तो आप लोग यहां पे इस वीडियो को पूरा जरूर देखेगा तो चलिए दोस्तो वीडियो को इस्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो यहां पे आपको इस problem को solve करने के लिए आपको सबसे पहले अपने phone में app drawer को open करना है app drawer को open करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को उपर की ओर 3 line दिखाई देगा आप लोगों वहाँ पे click कर लेजिए यहाँ पे click करने के बाद आपको यहाँ पे place new app on the home screen का option आ जाता है तो दोस्तों अगर यहाँ पे जो है बंद रहेगा ना इस तरीके से बंद रहेगा तब आपके phone में कोई भी app आप लोग इंस्टॉल करेंगे तो वो आपके phone के home screen पर नहीं आएगा तो आपको यहाँ पे इसको click करके इसको on कर देना है ताकि जब भी आप लोग कोई भी app यहाँ पे अपने phone में डाउनलोड करें प्ले स्टॉर से तो वो जो है डारेक्ली आपके phone के home screen पर यहाँ पे सोफ हो जाए तो इस तरीके से यहाँ पर आप लोग इस problem को solve अगर सकते हैं तो गाईस अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को subscribe भी कर लिजिए